हेलो दोस्तों, आपका Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आपके लिए Geography के मोस्ट इम्पॉर्टेंट 50 क्वेश्चन लाए हैं, जो agragami आने वाले एग्ज़ाम जैसे ntpc, group d इत्यादि एग्ज़ाम, पुलिस इत्यादि एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। ये जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं प्रीवियस ईयर से लिए गए हैं। दोस्तों, इस टॉपिक से एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिए जाते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्वेश्चन फर्स्ट है, कहाँ पर दिन तथा रात एक समान होता है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो भूमध्य रेखा पर दिन तथा रात एक समान होता है, इसकी राइट, इसका राइट आंसर सी होगा दोस्तों, भूमध्य रेखा। दोस्तों भूमध्य रेखा को ही जीरो अक्षांश रेखा भी कहते हैं, जीरो अक्षांश रेखा भी कहते हैं। टोटल अक्षांशों की संख्या 179 होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल है। नॉर्थ पोल और साउथ पोल को मिलाने वाली रेखा को देशांतर रेखा कहते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न, पृथ्वी एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। पृथ्वी एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? तो इसका राइट आंसर बी होगा, 15 अंश। तो इसका राइट आंसर बी। दोस्तों पृथ्वी 24 घंटे में 360 डिग्री घूमती है, 360, तो एक घंटे में 360, 24, जब इनका भाग देंगे पंद्रह, 15 अंश आएगा। तो अर्थात पृथ्वी एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? 15 अंश घूम लेती है। अगला प्रश्न, दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश है, इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश 90 अंश होता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों ये पृथ्वी है, तो ये उत्तरी ध्रुव होता है, ये दक्षिणी ध्रुव होता है, तो ये 90 अंश पे होता है। अगला प्रश्न, ग्रीनविच किस देश में है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। ग्रीनविच को ही जीरो देशांतर रेखा के नाम से भी जाना जाता है, जीरो देशांतर, जीरो देशांतर के नाम से भी जाना जाता है। ये कहाँ से गुजरती है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर बी होगा, यूके से, यूनाइटेड किंगडम से होकर गुजरती है। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से राइट आंसर बताइए। और दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन हैं, जो agragami आने वाले exam NTPC, group D, UP police, जितने भी ऑल इंडिया एग्ज़ाम होते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी 180 अंश। इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, ओजोन परत मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो ओजोन परत मुख्यतः समताप मंडल में पाया जाता है, ये समताप मंडल से ऊपर होता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों ये आपके सामने वायुमंडल की संरचना है। पहला परत क्षोभ मंडल, समताप मंडल और समताप मंडल में ही ये ओजोन मंडल पाया जाता है। इसके बाद आयन मंडल, फिर इसके बाद बाह्य मंडल होता है दोस्तों। अगला प्रश्न, एंडीज पर्वत श्रृंखला किस महाद्वीप में स्थित है? इसका राइट आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, एंडीज पर्वत श्रृंखला किस महाद्वीप में स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा दक्षिण अमेरिका। तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व है। वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व, इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो वायुमंडल में 78% तक नाइट्रोजन पाया जाता है, 21% तक ऑक्सीजन पाया जाता है, शेष कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, फास्फोरस इत्यादि गैसें मिलकर मिलती हैं। तो इसका राइट आंसर होगा वायुमंडल का सर्वाधिक अस्थायी तत्व नाइट्रोजन होता है। तो इसका राइट आंसर ये होगा। अगला प्रश्न, हवाई जहाज प्राय किसमें उड़ते हैं? इसका राइट आंसर, हवाई जहाज प्राय किसमें उड़ते हैं? तो हवाई जहाज प्रायः समताप मंडल में उड़ते हैं, क्योंकि यहाँ पे मौसमी घटनाएं नहीं होती हैं। जो क्षोभ मंडल के ऊपर समताप मंडल आ जाता है, आता है, उसमें पाए जा उड़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, ये चित्र है, ये समताप मंडल है, इसमें मौसमी घटनाएं नहीं होती जिसमें जहाज उड़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मृत शैल है? इसका राइट आंसर आग्नेय शैल को मृत शैल कहा जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन मृत शैल है? आग्नेय शैल सही है बी, इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, भारत का प्रमाणिक समय किस स्थान से निश्चित किया जाता है? तो भारत का प्रमाणिक समय इलाहाबाद से निश्चित किया जाता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? दोस्तों इसका राइट आंसर बताइए, कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? आपके सामने चार ऑप्शन, म्यांमार, नेपाल, बांग्लादेश, चीन। इसका राइट आंसर बताइए। तो कर्क रेखा नेपाल से होकर नहीं गुजरेगी, जबकि म्यांमार, बांग्लादेश और चीन से होकर गुजरती है। दोस्तों ये चित्र है, देखिए दोस्तों यहाँ से ये भारत, चीन, म्यांमार और बांग्लादेश से होकर गुजर रही है। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग होती है। इसका राइट आंसर, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी 111 किलोमीटर होती है। इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, हमारे सौरमंडल में किस ग्रह का द्रव्यमान न्यूनतम है? तो इसका राइट आंसर बुध ग्रह जो होते हैं उसका द्रव्यमान न्यूनतम होता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, वातावरण में सबसे ज़्यादा ओजोन का संकेंद्रण कहाँ होता है? इसका राइट आंसर होगा सी, समताप मंडल में ओजोन का संकेंद्रण ज़्यादा होता है। अगला प्रश्न, पर्वतों के उन प्राकृतिक अंतरालों को क्या कहा जाता है जो मार्ग बन जाते हैं? तो दो पर्वतों के बीच, यदि ये दो पर्वत है, यदि दो पर्वत इनके बीच से जो रास्ता बनता है उसे क्या कहा जाता है? तो इसका तो इन दो पर्वतों के बीच से गुजरने वाले रास्ता को दर्रा कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन कायांतरिक शैल है? तो संगमरमर को कायांतरिक शैल कहते हैं। तो इसका राइट आंसर ए होगा। ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है, ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य, ग्रीनविच रेखा को ही जीरो देशांतर रेखा भी कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर बी होगा, जीरो देशांतर। एक अंश देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होती है? एक अंश देशांतर की सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती है, जीरो, जिसे जीरो अक्षांश रेखा या भूमध्य रेखा भी कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसे ज़रूर आप देखें। अग्नेय शैल कहलाती है, अग्नेय शैल कहलाती है। मौलिक शैलों को अग्नेय शैल कहते हैं। इसका राइट आंसर बी होगा।
वायुदाब में अचानक आने वाली कमी निम्न से किसका सूचक है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। वायुदाब में अचानक आने वाली कमी तूफान का सूचक है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। समान वायुदाब कहाँ पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर बताइए। समान वायुदाब सागर तल पर पाए जाते हैं, इसका राइट आंसर सी। ग्लोब पर दाब कटिबंध की संख्या कितनी है? ग्लोब पर दाब कटिबंध की संख्या सात है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होती है? किस मंडल में? पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व किस मंडल में होती है? इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर ए होगा, क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल में पृथ्वी का वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व होती है। अगला प्रश्न, कौन एक वलित पर्वत है? तो हिमालय एक वलित पर्वत है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। अगला प्रश्न, नवीनतम पर्वतमाला कौन सी है? तो नवीनतम पर्वतमाला यूराल, यूराल को नवीनतम पर्वतमाला कहते हैं, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अग्नि चट्टान का उदाहरण है, इसका राइट आंसर बताइए। बेसाल्ट चट्टान अग्नि चट्टान का उदाहरण है, इसका राइट आंसर सी होगा। बेसाल्ट चट्टान अग्नि चट्टान का उदाहरण है। पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? दोस्तों ये पृथ्वी है, ये उत्तरी ध्रुव होता है, ये दक्षिणी ध्रुव, इनको मिलाने वाली रेखा को देशांतर रेखा कहते हैं, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, देशांतर की संख्या कितनी है? इसका राइट आंसर बताइए। देशांतर की संख्या कितनी है? देशांतर की संख्या 360 है, इसका राइट आंसर डी होगा। अगला प्रश्न, कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? कुल अक्षांशों की संख्या 179 है, इसका राइट आंसर सी होगा। एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच क्या अंतर होता है? इसका राइट आंसर बताइए।
एक देशांतर को पार करने में दो देशांत सॉरी एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच क्या अंतर होता है? इसका राइट आंसर इसका राइट आंसर डी होगा, जीरो मिनट। जीरो मिनट का अंतर होता है। अगला प्रश्न, सिस्मोग्राफ किसे मापने के लिए काम में लाया जाता है? इसका राइट आंसर सॉरी अगला प्रश्न, एक देशांतर को पार करने में दो स्थानीय समय के बीच क्या अंतर होता है? इसका राइट आंसर बी होगा। सॉरी गलत हो, गलती हो गया था, चार मिनट होगा। एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच क्या अंतर होता है? तो चार मिनट का अंतर होता है। अगला प्रश्न, सिस्मोग्राफ किसे मापने के लिए काम में लाए जाते हैं? भूकंपीय तरंगों को मापने के लिए सिस्मोग्राम सिस्मोग्राफ का यूज किया जाता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। किलिमंजारो पर्वत निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? किलिमंजारो पर्वत निम्नलिखित किस महाद्वीप में स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, अफ्रीका। किलिमंजारो पर्वत अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। किलिमंजारो एक मृत ज्वालामुखी है जो तंजानिया में पड़ता है। अगला प्रश्न, वायु में नाइट्रोजन का प्रतिशत का मात्रा कितना है? तो वायु में नाइट्रोजन का प्रतिशत की मात्रा अठहत्तर पॉइंट ज़ीरो थ्री प्रतिशत होता है, जबकि ऑक्सीजन की मात्रा इक्कीस प्रतिशत होता है। अगला प्रश्न, समुद्री समीर कब बहती है? समुद्री समीर दिन के समय बहती है। इसका राइट आंसर ये होगा। अगला प्रश्न, रेगिस्तान में बादल बरसते नहीं हैं, किस कारण से रेगिस्तान में बादल नहीं बरसते हैं? इसका राइट आंसर डी होगा, निम्न आर्द्रता के कारण रेगिस्तान में बादल बरसते नहीं हैं। अगला प्रश्न, ओजोन परत पृथ्वी से करीब ऊंचाई पर होती है। इसका राइट आंसर डी होगा, बीस किलोमीटर की ऊंचाई पर होती है। अगला प्रश्न, सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन है? सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह बुध है। इसका राइट आंसर ए होगा, बुध ग्रह सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह होता है। अगला प्रश्न, भूगर्भ में जिस स्थान पर भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है उस स्थान को क्या कहा जाता है?
भूगर्भ में जिस स्थान पर भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है उस स्थान को भूकंप केंद्र या फोकस कहते हैं। तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों यह पृथ्वी के धरातल है। यदि पृथ्वी के अंदर जिस पॉइंट से भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे भूकंप केंद्र बोलते हैं और पृथ्वी के धरातल पर जहाँ पर सबसे पहले इसे महसूस किया जाता है उसे अधिकेंद्र बोला जाता है, अधिक केंद्र। और इस पॉइंट को फोकस या भूकंप केंद्र बोलते हैं, इसे भूकंप केंद्र बोलते हैं। इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, सुनामी का मुख्य कारण कौन सा है? सुनामी किस कारण से उत्पन्न होती है? इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा बी, भूकंप के कारण सुनामी आती है। अगला प्रश्न, ज्वालामुखी के उद्गार के समय निकलने वाली गैस में जलवाष्प की मात्रा कितनी होती है? जब ज्वालामुखी से उद्गार होते हैं तो सबसे ज़्यादा उसमें गैस की मात्रा जलवाष्प की होती है, जो सेवेंटी जो अस्सी से नब्बे प्रतिशत के बीच होती है। तो सबसे अधिक जलवाष्प होती है। इसका राइट आंसर डी होगा, अस्सी से नब्बे प्रतिशत। अगला प्रश्न, उत्तर अमेरिका की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? उत्तर अमेरिका की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? इसका राइट आंसर होगा डी, माउंट मैकिनले। अगला प्रश्न, कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है? इसका राइट आंसर बताइए। कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है? इसका राइट आंसर होगा बी, कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न, कौन सी वातावरण सॉरी कौन सी वातावरणीय परत सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है? इसका राइट आंसर बताइए। तो ओजोन मंडल पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है। इसका राइट आंसर डी होगा। संचार उपग्रह किस वायुमंडलीय स्तर में स्थित होते हैं? इसका राइट आंसर संचार उपग्रह आयन मंडल में उपस्थित होते हैं। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगला प्रश्न, विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पठार कौन सा है? इसका राइट आंसर विश्व का सबसे ऊंचा पठार तिब्बत का पठार है। इसका राइट आंसर सी होगा। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? इसका राइट आंसर विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजिल है। इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते? इसका राइट आंसर रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते? तो आर्द्रता के कारण रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर नहीं बरसते हैं। तो इसका राइट आंसर डी होगा, कम आर्द्रता। अगला प्रश्न, दोस्तों ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं ये प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्न हैं जो agragami आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो। अगला प्रश्न, विश्व का सर्वाधिक शुष्क स्थान कौन सा है? विश्व का सर्वाधिक शुष्क स्थान कौन सा है? इसका राइट आंसर सी होगा, अटाकामा। अगला प्रश्न, बादल फटने का क्या अर्थ है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। बादल फटने का क्या अर्थ है? इसका राइट आंसर सी होगा, तूफान के साथ असाधारण रूप से भारी बरसात, धुआंधार बारिश का होना बादल का फटना कहलाता है। इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए दोस्तों, यहाँ पे आपके 50 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आप बताइए कि 50 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए और उनको कमेंट बॉक्स में लिखें। यदि दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा।